आज हम बनाने बाल है दम पटल बहुत यह आसान रेसिपी है और इसे हम होड चाबल के साथ सर्फ कर सकते हैं इसे बनाने के लिए हम एक पैन में मस्टर रोयल डाल देगे और टेल को गरम होने के लिए छोड़ेंगे और यहां पे मैंने 500 ग्रम पटल लिया है और इसका दोनों साइट से आपको कट कर लेना है अब हम सारी पटल को तेल के अंदर डाल देंगे अब हम पटल के अंदर रिकम नमक अपने स्वास्किया अकोर्डिक डाल दें अधे जोफीं। 4-5-2 पांच मिनीट बाद रचाए कबर हटा लेंगे और पलग इसे पलगज देंगे दूसरे साइट से तकी यह फ्राई Gest лет अब हम Nepal करेंगे फीर जुब से ओर चुब करेंगे फीर से पांच मिनीट बाद हम इसका कबर हटा लेंगे अब हम इसे कभर नहीं करेंगे हाई फिलिम में इसके दोनों साइट से हम फ्राइ कर लेंगे अच्छे से तकीज का कलर भी आ जाए और ये सौब्ड भी हो जाए उस दिर बात देखिए ये सौफ्ड हो गया अच्छे से फ्राइ भी हो गया है इसे अब हम निकाल लेंगे अब हम फिरसे से पैन के अंदर तेल गरम कर लेंगे और तेल के अंदर डाल देंगे दो तेच पत्ता और साबुत जीरा और साबुत गरम मसाला डाल देंगे अधास प्राइच के पिदर लगए क्रिष्ट बटारिक ए णीज़ी एकट्टा प्राइच के लगेर अब प्राइच के नदर अधाट कर देंगे ऑं टी मोदग कड़ेक पोर का। मद्लीर होगे अधास का कवाज। तमाटर और शाथ में नमक भी आट करेंगे और टमाटर का पानी सूपनी तक इसे हम अच्छी से फ्राइ कर लेंगे तमाटर जब फ्राइ हो जाए तब हम इसके अंदर सारी सुखे मसाला याट करेंगे वन टीस्पून जीरा पाउडर वन टीस्पून काश्मिरेट चिली पाउडर, हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर और वन टीज़पून धनिया पाउडर और साथ में हम तीखे वाले मिर्च का भी पाउडर डालेंगे और इसके अंदर हम दो ग्रीन चिरी को काटके डाल देंगे और इन सारे चीजों का हम अच्छे से फ्राइ कर लेंगे आपको अगर पानी की ज़र रहत हो आप थो जब मसाला तेल छोड़ दे तब हम इसके अंदर दही आट कर देंगे दही मैंने या पिट तू या थ्री टेबिल स्पून अब डाल सकते हैं अब दही के साथ हम मसाला को मिक्स कर लेंगे दही मिक्स करने के टाइम हम गैस का फ्लिम लो रखेंगे दhी को भ्य देद रखाए कि अजाए प्राइ या भू और आय इसके अंदर या बटल और इसी मिक्स कर लेंगे आप अब पनी आड्ट करेंगे अब को ग्रेभीय और चाहिए तो आप और भी पानी आड जाते है अब हम इसका नमग भी चेक कर लेंगे और इसे कवर कर लेंगे पाच मिनिट के लिए तक ग्रेवी थोड़ा सा थीक हो जाए और इसका ग्रेवी थीकी रहता है थोड़ा सा ज्यादा पतला आपने कीजिए का और यह रेडी हो गया है अब हम इसके अंदर थोड़ा सा धनिया पता डाल देंगे और गैस को फ्लेम आफ करके से सर्फ कर लेंगे अपको अगर यह रेसिपी अच्छा लगा हो तो इस रेसिपी को लाइक कर दीजिए और मेरे चनल को सब्स्क्राइब कर दीजिए तब तक क लोलो आगख कर देटियाा अट्सक्राइब कर दीए तक कर देछी है यह हो कर देत intéress को भला कर देती है ओट देती है कि शटपक खेदужд़ दे थो छेती है इच